वर्ग एक के शिक्षक भर्ती 2023 के सभी उम्मीदवारों के लिए लगभग 1500 उम्मीदवारों के लिए एक बड़ा झटका सामने आया है, एक सनसनी खबर सामने आई है। आप लोग देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर। कोविड नाइन्टीन के बाद पहली भर्ती है जिसमें स्कूली शिक्षा विभाग को आयु सीमा में छूट देनी थी, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। इसलिए मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने ये आदेश दिया है कि जो उम्मीदवार आयु सीमा में छूट नहीं मिली है, ऐसे पंद्रह सौ उम्मीदवार लगभग सामने आए हैं जिन्होंने याचिका दायर की थी, उनको दो महीने के अंदर दोबारा से चयन परीक्षा आयोजित कराई जाएगी। उसके बाद उन्हें मेरिट लिस्ट में या वेटिंग में रखा जाएगा, उन्हें नौकरी दी जाएगी। तो ये एक बहुत ही बड़ा अहम जो निर्देश है हाई कोर्ट का, ये हमें पढ़ लेना चाहिए। इसकी डिटेल्स लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पर सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। एमपी हाई कोर्ट ने कोविड नाइन्टीन के कारण उम्र में छूट के पात्र उम्मीदवारों के मामलों की सुनवाई करते हुए दो महीने के अंदर दोबारा चयन परीक्षा आयोजित करने का आदेश दिया है। नियमानुसार कोविड नाइन्टीन महामारी के बाद ये पहली भर्ती है जिसमें लगभग तीन वर्ष की छूट देनी थी उम्मीदवारों को, लेकिन स्कूली शिक्षा विभाग यानी कि डीपीआई ने ऐसा नहीं किया है। इस कारण कई जो साथीगण थे हमारे, कई उम्मीदवार थे जो चयन परीक्षा से वंचित हो चुके हैं। तो उन्होंने याचिका दायर की, लगभग इकसठ अलग अलग याचिकाएँ लगा दी गई थी हाई कोर्ट में। उसके बाद चार अक्टूबर को आदेश दिया हाई कोर्ट ने और कहा आदेश में कि दो महीने के अंदर पात्र उम्मीदवारों के लिए दोबारा से चयन परीक्षा आयोजित करने के निर्देश दिए हैं। ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ा और अहम जो निर्देश है वो सामने आया है। आगे देखते हैं हम, उसमें लिखा है प्रथम काउंसलिंग अंतिम चरण में, यानी कि भर्ती प्रक्रिया के अंतर्गत विभाग की प्रथम काउंसलिंग अंतिम चरण में है। इकतीस सौ से अधिक चयनित शिक्षकों के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुके हैं और ये फ्रेंड्स हमने बताया था अगस्त में ये वेरिफिकेशन हुए थे, ठीक है, और चॉइस फिलिंग भी साथ में हो गई थी। उसके बाद सिर्फ ज्वाइनिंग लेटर बाकी थे। ये सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं, आप लोग देख सकते हैं। सिर्फ ज्वाइनिंग लेटर भर जारी होने हैं। ऐसे में आप करीब 2000 से अधिक उम्मीदवारों के लिए दोबारा चयन परीक्षा के आयोजन का मतलब मेरिट डिस्टर्ब होना है। विभाग के सामने ये दिक्कत होगी कि समान अंक आने पर वह किसे नौकरी देगा, पहले चयन परीक्षा से मेरिट में आने वाले उम्मीदवारों को या कोर्ट के आदेश पर दोबारा आयोजित होने वाले परीक्षा में कट ऑफ अंक कट ऑफ नंबर लाने वाले उम्मीदवारों को नौकरी मिलेगी। ये एक स्कूली शिक्षा विभाग के लिए एक नया चैलेंज सामने आया है। अब देखते हैं ये आ, किस प्रकार से ये निर्णय जो है समाप्त होता है। हमें ये खबर ध्यान रखना है और ये एक बहुत ही अहम जो जानकारी थी वो सामने आई है हम सबके, ठीक है। इसी प्रकार आप लोग बस ध्यान में रखिए सारी चीज़ें।
ये एक बहुत बड़ी खबर है। वीडियो को शेयर कर दें ताकि जो भी स्टूडेंट्स को ये खबर नहीं पहुंची है सामने, वो पहुंच जाए और अपनी भूमिका किसी न किसी प्रकार से इसमें लगा सकें। तो चलिए वीडियो को हम यहीं फिनिश करते हैं। वीडियो अच्छा लगो तो लाइक करके शेयर ज़रूर कर दें फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स मैं आप लोगों के लिए लाता रहता हूं। और साथ ही वर्ग तीन के लिए मैं इंग्लिश पैडागॉजी की क्लास और स्पोकन ग्रामर के वगैरह का अपनी जो क्लासेस हैं वो अपने यूट्यूब चैनल पर डालता हूं, तो आप लोग देख लिया करें और शेयर कर दिया करें। Thank you.